Everyone, welcome to my channel. तो आज की कैंडल वैक्स reading की टॉपिक है अनएक्सपेक्टेड blessings आपकी लाइफ में क्या आ रही हैं, क्या यूनिवर्स जो है वो आपको मैसेजेस देना चाहते हैं, चाहे वो
जाने दो। यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी एक स्लो प्रोग्रेस है, चाहे वो career हो चाहे वो love हो, दोनों ही तरीके से हो सकता है, लेकिन आप स्लो प्रोग्रेस पे हो और ऐसा नहीं है कि आपने प्रोग्रेस नहीं करी है, लेकिन थोड़ा स्लो है प्रोसेस, जिसकी वजह से आप थोड़े फ्रस्ट्रेट महसूस कर रहे हो। स्टेप्स लेते हो लेकिन रिवॉर्ड्स जो हैं वो उतने नहीं मिलते हैं। आपके दिमाग में ये चीज़ चलती है कि यार मैं इतनी मेहनत करता हूँ या इतना कुछ करता हूँ और मुझे उतने रिवॉर्ड्स नहीं मिलते हैं। तो यहाँ पे थोड़ी सी फ्रस्ट्रेशन है, लेकिन आपके लिए यही चीज़ है कि आप अपने काम पे थोड़ा सा फोकस कीजिए। आपको दो या ढाई साल के बाद जो है, मुझे ऐसा एग्जैक्टली लग रहा है कि दो या ढाई साल के बाद जो है आपको अपनी ग्रोथ इस तरीके की दिखेगी जो रैपिड ग्रोथ आप चाहते हो। तो थोड़ा सा विश्वास रखो, थोड़ा सा अपने ऊपर जो है विश्वास रखो और जो कर रहे हो उसमें लगे रहो, गिव अप नहीं करना है यहाँ पे, चाहे वो love हो चाहे वो career हो। यहाँ पे मुझे ऐसा भी लग रहा है कि किसी चीज़ की वजह से, किसी आइडिया की तरफ जो है आपका बहुत ज़्यादा झुकाव है, या आप चाहते हो कि ये चीज़ जो है मैं लिखूं या रिलीज़ करूं, लेकिन उसके लिए जो है जैसे कोई पब्लिशर, जैसे कोई बुक आप लिखना चाह रहे हो और आपने लिखी भी है लेकिन उसके लिए कोई पब्लिशर नहीं मिल रहा है, तो आपको जो है गिव अप नहीं करना है, आपको अपने पाथ पे जो है वो चलते रहना है। ये पाथ जो है वो थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा है, लेकिन उसके बावजूद जो है आप अपनी मंजिल तक पहुँच जाओगे जहाँ पर आपको हैप्पीनेस मिल रही है, क्योंकि आप ये काम जो है अपनी हैप्पीनेस के लिए कर रहे हो। कोई ऐसा काम भी कर रहे हो, ज़रूरी नहीं है कि उसमें आपको बिल्स ही पे करने हैं, लेकिन वो चीज़ जो है वो आपको खुशी देती है, तो वो पैशनेट वाला काम है या जो भी आप करना चाहते हो, या कोई न्यू इनोवेशन या कोई न्यू बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो, तो उसमें जो है आपको प्रोग्रेस मिल रही है। और आपका दो या ढाई साल के बाद जो है कोई ना कोई इंसान जो है वो आपके पैसे में इन्वेस्ट करेगा, या फिर जो आप करना चाहते हो उसी तरीके से यहाँ पर चीज़ें हो रही हैं। तो आप बहुत ज़्यादा सर्कल सर्कल में घूम रहे हो, आपको ऐसा लग रहा है कि मैं जहाँ से चलता हूँ वहीं पे आके पहुँच जाता हूँ या पहुँच जाती हूँ, लेकिन यहाँ पर जो है आपके लिए जो एक्सपीरियंसेस हैं वो जो है आपके लिए बहुत ज़्यादा बेटर सिचुएशन लेकर आ रहे हैं। थोड़ा सा आपको पेशेंस रखने की ज़रूरत है। यहाँ पे स्पिरिट्स जो है वो आपको यही कहना चाहती है कि आपको थोड़ी सी पेशेंस रखनी है। अपने अंदर जो वो आग है जो जला के रखी है आपने इतने सालों से कि मैं यहाँ पे ये पहुँच सकता हूँ, जो एम्बिशंस हैं उसको जो है इतनी जल्दी बस ये पहुँचने वाला ही है आपकी लाइफ में, जो ब्लेसिंग है जो आप डिजर्व करते हो, तो उससे पहले एकदम से मत जो है वो गिव अप करो। यहाँ पे क्विट नहीं करना है।
या मुझे career के लिए ही ज़्यादा आ रहा है। और आपके मन में जो है, जो शंकाएँ हैं कि यार मेरा भी कभी कुछ होगा या नहीं होगा, तो बस मैं इतना ही कहूँगी और ईश्वर भी आपसे यही कहना चाहते हैं कि आपको अपने काम पे फोकस करना है। आपको जो है, जो रिवॉर्ड्स हैं वो आपको दो साल के बाद ही प्रॉपरली दिखेंगे जो आप चाहते हो, क्योंकि आप एम्बिशियस ज़्यादा हो। आपके जो आ, कह सकते हैं जो रिवॉर्ड्स हैं, जो क्राइटेरिया है, जो हाई स्टैंडर्ड्स हैं, उसमें जो है वो आपको दो साल लग जाएंगे। क्योंकि कोई भी चीज़ आप नई शुरू करते हो तो एकदम से जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छा रिजल्ट हमें नहीं मिलता है, धीरे धीरे ही चीज़ें सेटल होती हैं। यहाँ पर जो है आपके लिए यही ब्लेसिंग आ रही है। आपको सपोर्ट सिस्टम भी मिल रहा है आपके पेरेंट्स से, आपके जो फ्रेंड्स हैं, हालांकि सभी फ्रेंड्स नहीं, जो आपके एक्चुअली में जो ट्रू फ्रेंड है उनसे जो है आपको सपोर्ट मिल रहा है। तो आप गिव अप भी करना चाह रहे हो, जैसे फ्रस्ट्रेशन मैंने पहले भी कहा था, तो वो जो है आपको समझा रहे हैं कि तुमने इतना मेहनत करी है तो अब जो है इस स्टेज पर इस चीज़ को मत छोड़ो। तो ऐसी सिचुएशन है यहाँ पर। आपके लिए यही चीज़ है कि आप बहुत जल्दी जो है वो पिकअप करते हो, आपकी स्पीड जो है वो बहुत तेज़ है, लेकिन दुनिया जो है या ज़्यादातर लोग जो हैं वो इतने तेज़ी से जो है वो पिकअप नहीं करते हैं, कोई भी चीज़ हो, चाहे वो लर्निंग एक्सपीरियंस हो, चाहे वो लाइफ हो, चाहे वो career हो। तो थोड़ा सा आपको पेशेंस रखने की ज़रूरत है। आपका तो ये स्टैमिना है या ये कह सकते हैं कि एबिलिटी है कि आप पंद्रह दिन में भी जो है कोई अगर आ, कोई सब्जेक्ट है, मान लीजिए आपने नहीं पढ़ा है अभी तक, पंद्रह दिन में भी अगर आप थोड़ा सा भी ठीक से पढ़ लेते हैं तो आप जो है ऑलमोस्ट जो है वो एट्टी परसेंट नंबर ले आएंगे। तो इस तरीके का आपका जो है इंटेलिजेंस है, लेकिन हर इंसान के पास इतनी इंटेलिजेंस नहीं होती है। इस वजह से आपको थोड़ी कभी फ्रस्ट्रेशन बहुत लगती होगी, यार मेरा काम बहुत धीरे हो रहा है। लेकिन यहाँ पर यही चीज़ है कि आपको थोड़ा सा इंतज़ार करने की ज़रूरत है। और पेशेंस इसलिए नहीं कि आप में कोई कमी है, पेशेंस इसलिए कि दूसरे लोग भी जो है आपको आपकी स्पीड को कोप अप कर पाएँ। आप काफ़ी ज़्यादा स्पीडली वाले इंसान हो, आप मैच्योर हो रहे हो, लाइफ के एक्सपीरियंसेस को महसूस कर रहे हो और आप उन्हीं लोगों को ट्रस्ट कर रहे हो जो ट्रस्ट के लायक हैं। और बहुत अच्छी बात है, आप जो है बाउंड्रीज को सेट करके चल रहे हो। और जो भी आप काम कर रहे हो या जो चाहते हो, जो भी आपके एम्बिशंस हैं, उसमें जो है आप धीरे-धीरे आगे बढ़ रहे हो और आपको जो है चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। जो वरी है उसको जो है थोड़ा सा पीछे छोड़ दो। आपके लिए यही अनएक्सपेक्टेड ब्लेसिंग है। जो आप चाह रहे हो, जो आपकी विश है, वो जो है फुलफिल हो रही है, लेकिन थोड़ा समय लगेगा क्योंकि आपकी जो हाई स्टैंडर्ड्स हैं, मैं फिर से वही रिपीट कर रही हूँ, उसको जो है कोप अप करने के लिए लोगों को जो है थोड़ा समय लगता है। इसी वजह से ये चीज़ है।
एक चीज़ और है, आप जो है थोड़ा-सा एक अकेलापन महसूस करते हो, आपको ऐसा लगता है यार मैं सारी ज़िंदगी से इतने समय से या इतने सालों से काम कर रहा हूँ या मेहनत कर रहा हूँ और मुझे जो है वो चीज़ नहीं मिली है। बेशक आपको फ्रस्ट्रेशन आ रही है, लेकिन इस चीज़ में आपको सपोर्ट सिस्टम करते हुए कोई इंसान, कोई फ्रेंड जो है वो आपके बहुत करीब आ जाएगा या आ जाएगी। तो उस तरीके से भी सोचने की ज़रूरत है कि आप जो है अपनी लाइफ बिल्ड कर रहे हो। लाइफ जो है वो दो दिन में नहीं बिल्डअप होती है, तो उसमें कुछ समय लगता है। जितने बिजनेस टाइकून भी होते हैं उनके भी कुछ फेल्ड जो है वो बिजनेसेस होते हैं ऑलरेडी, और तब जो है कोई ना कोई बिजनेस जो है वो बहुत अच्छा चल पड़ता है और धीरे-धीरे उसको और ज़्यादा बढ़ाते हैं। तो उस तरीके की अगर चीज़ों को या आप में पेशेंस की थोड़ी कमी है तो आप जो है वो मोटिवेशन या स्पिरिचुअल चीज़ों को देख सकते हैं या किसी की बायोग्राफी पढ़ सकते हैं, जिससे आपको समझ आएगा कि उन्होंने भी जो है स्ट्रगल किया था। तो आपको परेशान नहीं होना है, आप में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, आप अपनी ज़िंदगी में अबंडेंस क्रिएट कर रहे हो, लेकिन थोड़ा सा पेशेंस रखो। चलिए देख लेते हैं कुछ अदर मैसेजेस। तो पहला आ रहा है nine of wands, give up नहीं करना है। पहला कार्ड ही जो है वो यही कह रहा है कि गिव अप नहीं करना है, और आप ना ही कर रहे हो, थक गए हो लेकिन परेशान नहीं होना है। नेक्स्ट आ रहा है सेवन ऑफ कप्स, बहुत ज़्यादा आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ हैं, लेकिन आपको चूज जो है वो बेस्ट करना है क्योंकि आप बेस्ट हो। नेक्स्ट आ रहा है टेम्परेंस, बैलेंस में लेकर आओ अपने इमोशंस को। नेक्स्ट आ रहा है डेविल, ये जो ऑब्सेशन है ना आपका कैप्रिकॉन की एनर्जी है कि आप काफ़ी ज़्यादा जल्दी विचलित होते हो, जो चंचल मन है उसको थोड़ा सा आपको आ, कह सकते हैं कि टैकल करना है। नेक्स्ट आ रहा फोर ऑफ कॉइन्स है, कंफर्ट जोन से आप आगे बढ़ रहे हो। नाइट ऑफ कप्स है, क्वीन ऑफ कॉइन्स है, पैसे की कमी नहीं होगी तो चिंता मत करो। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ सॉर्ड्स है, अपने आप से सच बोलो, जो चाहते हो, जिस तरीके की खुशी चाहते हो वो जो है आपको मिल रही है। और जैसे मैंने पहले भी कहा कि ये सब होते होते जो है आपके पास जो है वो कोई करीब आ जाएगा और उससे जो है आपका रिलेशनशिप जो है वो अच्छी तरीके का बनेगा या बनेगी, जिससे जो भी उनका जेंडर हो, तो उसमें जो है आप थोड़ा सा इन्वेस्ट करोगे अपने एनर्जीज को। तो ये जो गो गेटर वाली एनर्जी है या अपने गोल्स को बहुत ज़्यादा एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा जो एम्बिशंस है उसकी तरफ जो है आप बढ़ोगे ज़रूर, लेकिन आपको जो है एक इमोशनल मैच्योरिटी भी आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए सिक्स ऑफ कप्स है और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे क्वीन ऑफ सॉर्ड्स है और लास्ट में आ रहा है हमारे लिए पेज ऑफ वॉन्ड्स है। तो जो एक्साइटमेंट है उसको लेकर चलो, लोगों को कट ऑफ मत करो, लोगों से दूर मत हो अपने एम्बिशंस के चक्कर में, ठीक है। धीरे धीरे आगे बढ़ते रहो, जैसे जैसे स्लो प्रोसेस चलता है लेकिन उसको धीरे धीरे आगे बढ़ने दो और अपना काम करते जाओ। गिव अप नहीं करना है और गिव अप नहीं कर रहे हो, बैलेंस लाओ। जो थोड़ी सी पेशेंस या इम्पेशेंस वाली एनर्जी है और जो चंचल मन है, कभी कुछ कर लूँ कभी कुछ कर लूँ, तो उसको थोड़ा सा टैकल करने की ज़रूरत है। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ ऑरेकल कार्ड्स देख लेते हैं आपके लिए क्या आ रहा है।
प्रोटेक्शन, अपने आप को प्रोटेक्ट कीजिए, गलत लोगों से, गलत लोगों की बातों में नहीं आना है। नेक्स्ट आ रहा है हीलिंग, हीलिंग चाहिए आपको। नेक्स्ट आ रहा है ट्रस्ट, अपने ऊपर ट्रस्ट रखो। और नेक्स्ट आ रहा है क्लैरिटी। एक और देखना चाहती हूँ मैं, एक्चुअली तीन आए हैं, good luck, spiritual maturity, commitment. तो ये तीनों ही जो है वो आपकी लाइफ में आ रहे हैं, थोड़ा सा पेशेंस रखने की ज़रूरत है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। तो यहाँ पे राइनो आया है, डिटर्मिनेशन रखना है, परसिस, परसिस्टेंट जो एफर्ट्स हैं वो जो है वो लगाते रहना है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट है, तो हो सकता है आप मेडिकल बैकग्राउंड में हो या फिर ज़रूरी नहीं है, तो आपको जो चीज़ कट ऑफ करने की ज़रूरत है, चाहे वो इम्पेशेंस ही क्यों ना हो, धैर्य ना होना भी जो है वो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, तो आपको थोड़ा सा धैर्य से चलना है। यहाँ पे बार बार यही चीज़ आ रही है। और नेक्स्ट आ रहा हमिंग बर्ड है, प्रॉस्पेरिटी है, लक है, गुड लक भी आया था। आप अपनी लाइफ में बहुत अच्छा करने वाले हो, थोड़ा सा अपने ऊपर विश्वास रखो। तो ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.